हेलो एवरीवन, वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपसे देखिए मैं दिखाऊंगी आपको मैंने जो मेरे इंडोर प्लांट रख रख रखे हैं वो कैसे चल रहे हैं, उनकी कंडीशन कैसी है और मैंने कौन-कौन से प्लांट रख रखे हैं अंदर, वही मैं दिखाऊंगी आपको। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आप ये जो देख रहे हैं ये मेरा अरिका पाम का प्लांट है और ये घर में बहुत ही आसानी से चलता रहता है। आप इसको डेकोरेट, डेकोरेट कर सकते हैं अपने घर को इससे। और इसको ज़्यादा सनलाइट की तो ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। ये बिल्कुल आप देख सकते हैं, ये मेरा मेन गेट है फ्रेंड्स, ये वाला। यहाँ से इसको खाली अच्छी सी रोशनी मिलती रहती है बस, जिसमें आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत चल रहा है ये मेरा प्लांट। इसको पानी की भी बहुत कम ज़रूरत पड़ती है। देखिए मेरी प्लांट की जो मिट्टी है फ्रेंड्स बिल्कुल सूखी हुई है। मैं तो करीब इसमें आठ से दस दिन में एक बार पानी डालती हूँ और ये बहुत आसानी से चल रहा है। और ये इस तरीके से मैंने नीचे एक प्लेट रख रखी है और ये प्लांटर रख रखा है। मैंने इसको वाइट कलर से पेंट कर दिया था। सीमेंट का गमला है एक, करीब बारह इंच का गमला है ये। तो ये इस तरीके से इसका लुक आता है, मैं दिखाती हूँ आपको दूर से। ये देखिए, अगला हमारा ये वाला प्लांट है। ये इस तरीके से एक टेबल मैंने रखा हुआ है। इस टेबल पर देखिए ये स्नेक प्लांट रखा हुआ है। ये बड़े वाला स्नेक प्लांट है और इसकी ग्रोथ भी अंदर बहुत अच्छी हो रही है। और ये तो फुल फुल ऑक्सीजन देने वाला प्लांट होता है फ्रेंड्स। इसको आप अपने बेडरूम में भी रख सकते हैं। और ये देखिए यहाँ से अच्छी खासी रोशनी आती है और यहाँ पर ये मेरा प्लांट रखा हुआ है। ये भी काफ़ी इजी टू ग्रो होता है। ये इस तरीके से देखिए, वो खूबसूरत भी रख, लगते हैं ये घर में रखने पर। अगला ये देखिए फ्रेंड्स, ये तो मोस्ट पॉपुलर प्लांट है, ये हमारा मनी प्लांट। और ये तो बहुत ही अच्छे से चलता रहता है घर के अंदर। इस तरीके के वाइट पॉट के अंदर मैंने इसको लगा रखा है। और फ्रेंड्स मैंने इसको मिट्टी में नहीं लगा रखा है, मैंने इसको पानी में लगा रखा है। देखिए आप देख सकते हैं, पानी में मैंने इसको ग्रो कर रखा है। ये देखिए, वो पानी में भी बहुत अच्छे से चल रहा है। ये भी लो लाइट प्लांट होता है, बहुत इजीली चलता है और काफ़ी खूबसूरत लगता है घर में आप इसको रखिए। अगला प्लांट है फ्रेंड्स हमारा ये सिंगोनियम का प्लांट। ये भी घर में अच्छे से चलता है ये वाला प्लांट भी। और देखिए काफ़ी अच्छे से चल रहा है मेरा ये प्लांट। और मैंने इस तरीके के इस जार में इसको रख रखा है। मैं लाई थी इसको शॉपिंग वीडियो में मैंने शेयर किया था आपसे। और ये देखिए मैं दिखाती हूँ आपको इसको निकाल करके। देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से रूट्स बनी हुई ना इसमें।
तो काफ़ी अच्छे से चलता है ये ये प्लांट भी इंडोर में। ये इस तरीके से इसका लुक आता है। और ये नीचे आप देख सकते हैं, ये स्नेक प्लांट की एक वैरायटी रख रखी है मैंने। ये देखिए, स्नेक प्लांट तो बहुत ही इजीली चल जाते हैं घर में, उनमें पानी की बहुत कम ज़रूरत पड़ती है। और ये वाला प्लांट है फ्रेंड्स, ये मेरा नर्सरी पॉट है। नर्सरी से मैं इसको कुछ प्लांट लाई थी, उसके साथ आया था ये। और देखिए मैंने इसको पेंट कर दिया वाइट कलर से, कितना खूबसूरत लग रहा है। अगला भी ये स्नेक प्लांट है ये वाला, और ये भी एक नर्सरी पॉट में लगा हुआ है, इसको मैंने पेंट कर दिया है। तो चलिए मैं दिखाती हूँ आपको दूर से। तो देख सकते हैं आप फ्रेंड्स, काफ़ी खूबसूरत लगता है। ये मेरा टीवी लगा हुआ है ऊपर, और इसके नीचे मैंने इसको लगा रखा है, ये देखिए, भी काफ़ी ब्यूटीफुल लगता है। अगला प्लांट ये वाला हमारा, ये पीस लिली का प्लांट, सॉरी एग्लोनिमा की वैरायटी है ये फ्रेंड्स। ये बड़े पत्तों वाला एग्लोनिमा है, ये इस तरीके का। और ये देख सकते हैं आप, पीछे वाला मेरा गेट है, इससे इसको बहुत अच्छी सी रोशनी मिलती है, जिसमें ये मेरा प्लांट कितना अच्छा चल रहा है। और ये भी इस तरीके के गमले में मैंने लगा रखा है। ये भी सीमेंट का गमला है और इसको मैंने वाइट कलर से पेंट कर दिया है। और ये प्लेट मेरी वेस्ट प्लेट प्लेट है फ्रेंड्स, ये टूट गई थी तो फिर मैंने इसको इस तरीके से इसके नीचे रखा है। देखिए काफ़ी ब्यूटीफुल लगता है ये भी। कॉर्नर में आप रखिए इसको और देखिए कितना घना हो गया है। और आप इसकी ग्रोथ देख सकते सकते हैं फ्रेंड्स, इसमें कोई पत्ता पीला नहीं है, ना कोई ख़राब है, और ये बहुत ही अच्छे से चल रहा है। और दूसरे जो प्लांट हो एग्लोनिमा की वैरायटीज़ होती हैं, उनको फिर भी हमको थोड़े दिन बाद बाहर रखने की ज़रूरत पड़ती है, पर ये वाली जो वैरायटी है मैं इसको करीब महीने भर में एक बार बाहर निकालती हूँ। और देखिए कितने अच्छे से चल रहा है ये, खाली इसको रोशनी मिलनी चाहिए अच्छे से और बस, जिसमें ये बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है। तो ओके फ्रेंड्स, इस तरीके से आप भी अपने घर में प्लांट लगा सकते हैं, प्लांट से अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं और काफ़ी खूबसूरत लगते हैं ये प्लांट। तो thank you friends, thanks for watching, happy gardening.